औरिशा के पुरी और पश्चिम मंगाल के सागर द्वीप के बीच पहुंस सकता है इसे लेकर मोसम विभाग नियालर्ट जारी किया है और पश्चिम मंगाल के सागर द्वीप में तूफान का लेंट फॉल होगा यानि तेजी से ये तट से टकराएगा और फिर जो इसकी गती है वो धी में धी में कम होगी लैंड फॉल पश्रिम मंगाल के साथ जिले चक्रबाद से सबसे जादा प्रभावित हो सकते हैं तूफान के असर से कोलकाता, हावडा, हुगली, उतर 24 परगना, पुरूलिया, बाकुरा इन जिलों में बहुत भारी बारिश हो सकती है ये अलग-अलग तस्वीरा हम देख रहे हैं, दाना तूफान की दस्तक, पूरी से तूफान का आगाज, लोगों को हटाए गया है कई राज्यों के लिए अलर्ट जारी किया गया, इंडिया रफ तैनात कर दी गई है ओडिशा के केंद्रपाडा, कटक, नयागड, कंदमाल, गचपती, जलों में अलग-अलग जगा पर तूफान और विजली गिर सकती है भारी से बहुत भारी बारिश को लेकर अलर्ट जारी किया गया है भारती अत्तर रक्षक बल्बी हाई अलर्ट पर है, चक्रवाती तूफान से उत्पन होने वाली आखस में कि स्थिती से नेपटने के लिए तैनात कर दिया गया है तो दाना तूफान की दस्तक प्रचंड तूफान से नेपटने की क्या कुछ तैयार हैं वो आपके स्क्रीन पर आपको नसर आ रहे होंगी दाना तूफान की दस्तक पुरीश से तूफान का आगास लोगों को हटाए गया है, NDRF एहतियातन अलर्ट पर है एयर फोर्स को भी अलर्ट पर रखा गया है, दाना तूफान को जाल लीजिए ओडिशा और बंगाल के तटोपार अलर्ट, आज ये गंभी रूप ले लेगा, 120 किलोमेटर प्रती घंटे की रफतार से हवाए चलेंगी हवाए क्या, 120 किलोमेटर प्रती घंटे की रफतार अंदाजा लगा लीजिए कितने हैरत की बात है, दाना श्रब्द, उदार इसके माइने है, लेकिन तूफान इतना प्रचंड कि उदारता कहीं से इसमें नजार आएगी नहीं तूफान दाना को लेकार अलर्ट, तक्रीबन 200 से जाधा ट्रेन जो है, वो भी रद्द करनी पड़ी है भीतरकनी का मैनग्रोफ फॉरेस्ट, इसके उपर से ही आज गुजरेगा सीवियर साइक्लोनिक स्टॉर्म दाना और वहाँ पे लैंड फॉल होने से पहले, जो यहां के जो मचवारे है, इस एरिया में ज्यादा तर जो लोग रहते हैं, वो सब मचवारे ही है और मचवारे के जो बोट है उनका, उस बोट को सुरक्षित करने का जो आखरी मोमेंट है, वो ही ही है क्योंकि इस बीच हमने देखा है कि डिस्ट्रिक अड्मिनिस्टेशन की तरफ से जितनी जल्दी हो सके उनको यहां से हटा के, एक सुरक्षित जगा पे ले जाने का कोशिश भी जब चल रही है, तब यह मचवारे लोग जो है, जिनका काम पूरी तरह से चलता है, इस बोट के उपर, इस ट्रॉलर के उपर, उन लोगों ने अभी भी यहां से जाने से एकदम आखिर मोमेंट तक यहां पे अपने बोट, अपने ट्रॉलर को यहां पे सुरक्षित करने का जो काम है, वो काम अभी भी वो लोग यहां पे कर रहा है, भीतर कनी का जो बैंग्रोफ फॉर जैसे कि देख रहा है कि जब नॉर्मल समय पे इन ट्रॉलर्स को यहां पे खरा कर दिया जाता है तो नॉर्मल यह एंकर डालके यहां पे खरा कर दिया जाता है इन बोर्ट को लेकिन इस बार जो किया जा रहा है यहां पे रसी से एक बोर्ट को दूसरे से और दूसरे को तीसर इस तरह से टाई कर दिया जाएगा अंदाजा लगा लिए 120 किलोमीटर प्रती घंटे के रफतार से यह जो तूफान है चलने वाला है बंगाल के साथ जिले से सबसे ज़्यादा प्रभावित होंगे भारी से अतिभारी बारिश को लेकर अलर्ट जारी कर दिया गया है और आज रात यह माना जा रहा है कि ओडिशा से यह जुदाना यह ठकराएगा 309 पर असर है 500 से ज़्यादा ट्रेन रद कर दी है बंगाल समेच 6-7 राजियों में इसका असर रहेगा बंगाल की खाड़ी से यह उठा है तठीए अलाकों में स्वक्त तकरीबन 70 किलोमीटर प्रती घं रही है और ओडिशा भद्रक से नबेश हमारे सहोगी आपको नजर आ रहे होंगे वो भी पूरी तैयारी के साथ आपको दिख रहे हैं लेकिन आप तक जानकारी पहुँचाने के लिए वो इस वक्त खड़े हुए हैं नबेश क्या कुछ अपडेट देखें ललीट अभी जो चक्रबाती तूफान है भद्रक से लगबग 200 किलोमीटर की दूरी पर यह भी है बेव बेंगल में है मगर इसका इंपक्ट अभी से सुरू हो चुका है कि अमरबस्वन चेतन को बोलना चाहूँगा आपको दिखाए ताजा और लाइब विज्वे है पुरा सटा हुआ इलाका है और हवाय अभी से तेज से बहना सुरू हो चुकी है यह तो कल रात देड़ बज़े से हवायों का जो चलना है वो प्रवा जा रही है मगर जितना जितना यह जो साइकलों है चक्रबाती तूफान जितना जितना करके कोश्ट के नजदिक आता जा रहा है हवा की रप्तार भी बढ़ रही है और बारिस भी भारी मात्रा में हो रही है मगर यह तो कुछ भी नहीं है जब ललीत यह जो हब चक्रबाती तूफान तटको टकराएगा तब हवा की रप्तार 120 से जादा की हो सकती है 120 लैंडमार्क है उससे आगे भी जा सकती ह तो उस बट भारी तबाही मचने की यहां आस्तंका है इसको देखके उडिसा सरकार ने अपने तरब से पुरी तैयारी पहले से दो दिन पहले से कर चुकी है जो सागर के किनारे से जो सते ही हो जो इलाके हैं उनमें रेरे लोगों को सब सेल्टर होम में बुलाए गया है प्रूरी सामा ने इसको उसका इंतिजाम भी प्रसासने किया है मगर सबसे बड़ी दिक्कत है यह है कि सागर को लगके तटको लगके यह इलाका है और धीरे-धीरे करके समुद्र का पानी तटकी ओर आ रहा है जहां हम खड़े हैं हमसे लगबग 100 मिटर दूर पे दूरी प प्रवाइत हो रहा है अगर 120 की रफ्तार की 20 किलोमेटर की रफ्तार से हवाओं के साथ समुद्र का पानी तट से टकराएगा जो बांध है वो बांध भी विखरने का आसंका अभी से जताया जा रहा है अगर वो बांध विखरता है खुदा ना कास्ता अगर विखर गया तो जो आएमडी की तरफ से जो ताजा जानकार या आप आ रही है उनके मुताबिक लगबग दो मीटर की उचाई से जो लेहरें वो तटको तक्रा सकती है तो उसकी बज़े से सायद यह जगा चपेट में आ सकता है एसा अभी अंदसा जता है जा रहा है जी लली से मैनेजमेंट किया जा रहा है आपने पूरी संख्या गिनाई की इतने विलेज जो हैं इतने गाउं जो हैं बहुत बुरी तरह इससे प्रभावित होंगे क्या अरेंजमेंट्स अभी हैं देखिए अगे अगर वडिवा की बात करे आप जानते हैं उडिवाव प्रांट की साइक्लोन हर साल आते जाते हैं मगर लगबग हम अगर देखें तो जो स्यसा मेरी में आते हैं आप interface भी से बस नासल के बात chemical बइम तरह से अपने अपको तयार कर लिया है और साइक्लोन की मुकाबला करने के मामले युनिस को भी उड़िसा सरकार के साराणा कर चुकी है तो उड़िसा सरकार ने जब आईमडी ये इस बात की चयता नहीं देना सुरू कर दिया था लगबग 5 दिन पहले तबीसे ही उडिसा सरकार ने अपनी तरब से जो government का जो machinery जो सरकारी अधिकारी है जो आला अधिकारी से लेके गाम पंचाइद तक जो अधिकारी है सब को अलट मोड में रख दिया है जिसके बजाएं से लाखों की संख्या में लोगों को इभाकवेट किया जा रहा है और कें यहां के ओडिसा के जो ODRF है और यहां के जो फायर डिपार्टमेंट है सब के जवान अभी तैनात है पेड़ के गिना सुरू हो चुके हैं मगर अभी तक कोई जानो माल का नुक्सान नहीं हुआ है मगर ओडिसा सरकार ने एक अपने अपने एक संकल्प किया है कि जीरो रहा है तो यह नारे को सक्चाई में बदलने के लिए पूरी जो गर्मेंट के मैसेनारी है सब लोग लगे पड़े हैं तो इस बात की आसन का बिल्कुल हम कह सकते हैं बिल्कुल भी नहीं है साहिद किसी की जान ना जाए लेकिन जो चक्रवाती तूफा नहीं यह बहुत ते तैयारिया कर ली गई है तैयारियों को लेकर भी उन्हें ने बताया के बाकादव यूनेस को तारीफ कर चुका है ओडिशा की और यह बात सही है जिस तरह का बेटर मेनेज्मेंट में नजर आता है ओडिशा में और वह सिर्फ ऐसा नहीं है सरकार का के लिए नहीं है लोग भी उसमें प्रॉपर सरकार के रेस्क्यू के साथ हाथ मिला कर चलते हैं और यही वज़ा है कि उडिशा बेस्ट मेनेजमेंट के लिए जाना रहता है यूगल भी आपको नजार आ रहे होंगे यूगल 36 गण के साथ से आठ जिलों पर इसका सीधा असर रहने वाला है दाना का क्या अपडेट यूगल देखने को मिलेगा बस्तर में हलकी बुंदा बांदी हो सकती है और इसके आलावा जो रायकड है महा समून है धमतरी है काकेर है सहित कई ऐसे जिलों है और खास करके इसका असर है उत्तर और मद्य 36 गण में देखने को मिलेगा और जिस तरह से ये कहान जा सकता है कि तुप्फान जब भी आता है तो अपने साथ कई मुसीबतों को लेकर कर आता है और यही वज़ा है कि कई जी जीलों है बारिस है वों हो तो खास तोर पर यही कह सकते हैं ललीत कि तुफान का असर है वो 36 गड़ भी दिखने को मिलेगा और वैसे भी 15 ट्रेनों को तुफान की वज़े से जो रद कर दिया गया है तो यात्रियों को भी इसकी मार है वो जहली पड़ेगी जी